नमस्कार प्यारे साथियों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है संडे और संडे के दिन आपको मिलेगी वीकली Current Affairs की क्लास। तो आज अपने पढ़ेंगे 8 अप्रैल से लेकर 14 अप्रैल 2024 तक, यानी कि डेली आपको मेरी सुबह करंट की क्लास मिलती है। फिर संडे के दिन अपने पीछे एक सप्ताह का आपको करंट रिवाइज करवाया जाता है, क्योंकि पीछे का करंट अपने साथ साथ में रिवाइज करना बहुत जरूरी है। और इसके अलावा जैसे संडे के दिन पीछे का रिवाइज हो गया और जैसे मंथ कंप्लीट हो गया तो पीछे पूरे मंथ का आपको मैं पूरे शानदार जो करंट के क्वेश्चन बनते हैं वो मैं पूरे मंथ का निचोड़ मैं आपको देता हूं। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। आज संडे के दिन आपको वीकली Current Affairs की क्लास मिलने जा रही है। आज सिर्फ अपने क्वेश्चन और आंसर की चर्चा करते जाएंगे। तो सारे विद्यार्थी एक बार सेशन को लाइक शेयर करेंगे। और आज है 14 अप्रैल। 14 अप्रैल के दिन आपने बनाते हैं भारतीय राजनीतिक और समाज सुधारक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की स्मृति में 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती या भीम जयंती मनाई जाती है। तो भीमराव अंबेडकर के उन्होंने उनका जो है संविधान के अंदर बहुत बड़ा योगदान था। तो आज अपने 14 अप्रैल के दिन अंबेडकर जयंती को बनाएंगे। तो इसी के साथ आज की क्लास स्टार्ट करें। सभी साथियों को गुड मॉर्निंग। स्टार्ट करें पहला क्वेश्चन आपके सामने। और इसके अलावा जो नवरात्रा का ऑफर आपके लिए चल रहा है उसमें आज छठा दिन हो चुका है, अभी लगभग 3 से 4 दिन और शेष हैं। आपके लिए 50% का ऑफ लगातार चल रहा है। तो अभी PRATAP CLASSES का ऐप डाउनलोड करें प्ले स्टोर से, और ये नवरात्रा का जो ऑफर है इसका आप टेस्ट सीरीज पर 50% की विशेष छूट है, इसका आप फायदा उठा लेना। तो बहुत दिन हो गए और अभी आपके पास 4 से 5 दिन और है शेष हैं। पहला क्वेश्चन देखो, IWF विश्व कप 2024 भारतीय भारोत्तोलक बिंदिया रानी देवी ने महिलाओं के 55 किलोग्राम वर्ग में कौन सा पदक जीता है? तो IWF विश्व कप 2024 भारतीय भारोत्तोलक बिंदिया रानी देवी ने महिलाओं के 55 किलोग्राम के अंदर है कांस्य पदक जीता है। कौन सा पदक जीता? कांस्य पदक जीता है। हाल ही में कौन पेरिस ओलंपिक में भारत की पहली महिला जूरी सदस्य बनी है? कौन है पेरिस ओलंपिक में भारत की पहली महिला जूरी सदस्य बनी? तो ये है जम्मू कश्मीर की बिलकिस मीर। तो ये आगामी पेरिस ओलंपिक के लिए भारत की पहली महिला जूरी सदस्य बनी है। कौन सा देश विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? हाल ही में कौन सा देश विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो वो करेगा संयुक्त अरब अमीरात। कौन करेगा? अभी 17 और 18 अप्रैल को इसकी मेजबानी की गई। तो ये जो है संयुक्त अरब अमीरात ये विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा।
किस राज्य का मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा डिजी यात्रा प्रणाली शुरू करने वाला भारत का चौदहवां हवाई अड्डा बन चुका है? किस राज्य का मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये डिजी यात्रा प्रणाली शुरू करने वाला भारत का चौदहवां हवाई अड्डा बन गया? तो ये है कहाँ में, किस राज्य का है? गोवा राज्य का। किस राज्य का? गोवा राज्य का। किस लिमिटेड को पंद्रहवें सी आई ई डी सी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 में दो प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया S J V N limited को। किसको किया गया? S J J V N limited को पंद्रहवें C I D C Vishwakarma पुरस्कार 2024 के अंदर दो प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। हाल ही में किसे दिल्ली में वनों की सुरक्षा से संबंधित समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? हाल ही में किसे दिल्ली में वनों की सुरक्षा से संबंधित समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो ये किया गया नजमी वजीरी को। ये पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे अपने नजमी वजीरी, उनको अब दिल्ली के अंदर वनों की सुरक्षा से संबंधित समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। हाल ही में किसे N C D F I के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? यानी कि नेशनल कोफेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है मिनेश शाह को। ऑप्शन नंबर सी, किसको चुना गया? मिनेश शाह को चुना गया है। भारत सरकार ने कब तक यूरिया आयात समाप्त करने की योजना बनाई है? भारत सरकार ने कब तक यूरिया आयात समाप्त करने की योजना बनाई है? आपको पता है आयात का मतलब पहले भारत सरकार क्या है, यूरिया वगैरह ना वो दूसरे देशों से खरीदती थी, लेकिन अब है भारत ने आगामी 2025 तक क्या है, अब दूसरे देशों से जो यूरिया है उसको खरीदना बंद करेंगे और भारत में जो फैक्ट्रियां वगैरह है वहीं पर यूरिया का उत्पादन होगा। हाल में कहाँ पुरातात्विक उत्खनन से बावन सौ वर्ष पुरानी हड़प्पा बस्ती का पता चला है? हाल ही में कहाँ पुरातात्विक उत्खनन से बावन सौ वर्ष पुरानी हड़प्पा बस्ती का पता चला? तो ये चला है गुजरात के अंदर। कहाँ पर चला है? गुजरात में। हाल में आर्मी मेडिकल कोर का 260वां स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो अभी हाल ही में आर्मी मेडिकल कोर का 260वां स्थापना दिवस मनाया गया है। तो ये बनाया कब किया गया था? तो ये बनाया गया था, ध्यान रखना, तीन अप्रैल को। कब बनाया गया? तीन अप्रैल को आर्मी मेडिकल कोर का 260वां स्थापना दिवस बनाया गया। भारतीय सेना में हवाई सुरक्षा के लिए कौन सा कमांड एवं एंड कंट्रोल सिस्टम शामिल किया गया? भारतीय सेना में हवाई सुरक्षा के लिए कौन सा कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम शामिल किया गया? वो किया गया आकाश तीर, यानी कि कौन सा आकाश, यानी, यानी कि जमीन से लेकर ऊपर आसमान तक ये क्या है, लगभग सभी जो है लोग उनकी हिफाजत करने जा रहा है। तो भारतीय वायु भारतीय सेना के लिए आकाश तीर को शामिल किया गया।
विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी के अनुसार दुनिया में डोप उल्लंघन करने वाला सबसे टॉप देश कौन सा है? तो विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी के अनुसार दुनिया में डोप उल्लंघन करने वाला सबसे टॉप देश है वो है अपना देश भारत। कौन सा है? अपना देश भारत ने सबसे ज्यादा अब की बार डोप उल्लंघन किया है। हाल में ओलंपिक चैंपियन वेलेरी एडम्स को अंतर्राष्ट्रीय इवेंट एम्बेसडर नामित किया गया, इनका संबंध किस खेल से है? तो अभी ओलंपिक चैंपियन है वेलेरी एडम्स और इनको आगामी अंतर्राष्ट्रीय इवेंट एम्बेसडर नामित किया गया और इनका खेल कौन सा है? तो ये है शॉट पुट की खिलाड़ी। किसकी खिलाड़ी है? शॉट पुट की खिलाड़ी है। सागर कवच 2024 नामक दो दिवसीय तटीय सुरक्षा अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया? सागर कवच 2024 नामक दो दिवसीय तटीय सुरक्षा जो अभ्यास है ये आयोजित किया गया लक्षद्वीप के अंदर। ऑप्शन नंबर सी कहाँ पर है? सिर्फ दो ही दिवसीय ये अभ्यास था और ये जो भारतीय तीनों सेनाएं है ना, थल, वायु, नौसेना, उन तीनों ने मिलकर ही लक्षद्वीप में ये अभ्यास किया है। भारतीय तटरक्षक बल ने किस राज्य के मंडपम में जलीय केंद्र का उद्घाटन किया है? तो भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक हैं राकेश पाल है, ध्यान रखना राकेश पाल है, उन्होंने तमिलनाडु राज्य के मंडपम में जलीय केंद्र का उद्घाटन किया है। कहां पर किया है? तमिलनाडु के अंदर। भारत ने किस देश के लिए आवश्यक वस्तुओं के अब तक के सबसे बड़े निर्यात कोटे को मंजूरी दी है? अब आपको पता है लगभग पिछले नवंबर महीने से भारत और मालदीव के बीच में कुछ जो है विवाद चल रहा था कुछ टिप्पणियों के कारण। फिर उसने क्या किया, भारत ने क्या किया भी जो सबसे बड़े निर्यात यानी कि निर्यात के जो प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन अब फिर निर्यात को हटा दिया। तो ये भारत और मालदीव के बीच में आवश्यक वस्तुएं हैं उनके अब तक के सबसे बड़े निर्यात कोटे को मंजूरी दे दी है। विश्व आर्थिक मंच ने वर्ष 2024 की यंग ग्लोबल लीडर्स कम्युनिटी में किस भारतीय अभिनेत्री को शामिल किया? तो ये किया है भूमि पेडनेकर को। ऑप्शन नंबर एक, किसको? भूमि पेडनेकर, ये भारतीय अभिनेत्री है। विश्व आर्थिक मंच ने इनको 2024 की यंग ग्लोबल लीडर्स कम्युनिटी में भारतीय अभिनेत्री को शामिल किया। हाल में किसने बरौनी गुवाहाटी पाइपलाइन के लिए पंद्रहवां CIEDC Vishwakarma पुरस्कार जीता है? हाल ही में किसने बरौनी गुवाहाटी पाइपलाइन के लिए पंद्रहवां CIDC Vishwakarma पुरस्कार जीता? ये जीता है गेल लिमिटेड। ये तेल कंपनी है, ध्यान रखना, गेल लिमिटेड है, इसने पंद्रहवां विश्वकर्मा पुरस्कार है जीता। हाल ही में स्लोवाकिया का राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता है? हाल ही में स्लोवाकिया का राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता? तो ये बन गए अब Peter Pellegrini, option number D. कौन बन गए? पीटर पेलेग्रिनी। ये अब स्लोवाकिया के नए राष्ट्रपति बन गए हैं, इन्होंने चुनाव जीता है।
किस प्रसिद्ध लेखक ने द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी नामक एक नई पुस्तक लिखी? किस प्रसिद्ध लेखक ने द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी नामक एक नई पुस्तक लिखी? तो ये लिखी है सैम पित्रोदा ने। और ये पुस्तक है जो भारत और अमेरिका के बीच जो लोकतंत्र का, लोकतंत्र के बारे में ये जानकारी देगी। तो इसमें लोकतंत्र के बारे में बताया गया है। तो द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी है और ये लिखी है सैम पित्रोदा ने। परावर्तन चिंतन नामक एक पहली त्रिसेवा सशक्त बल योजना सम्मेलन 8 अप्रैल 2024 को कहां पर आयोजित किया गया? तो परावर्तन चिंतन ये त्रिसेवा एक सशस्त्र बल योजना सम्मेलन हुआ है 8 अप्रैल को और ये आयोजित किया गया है नई दिल्ली में। और इसकी अध्यक्षता की थी, ध्यान रखना, जो अपने देश के दूसरे सीडीएस, कौन है देश के देश दूसरे सीडीएस बन गए? अनिल चौहान। अनिल चौहान है वर्तमान में, तो उन्होंने इस की अध्यक्षता की थी। भारतीय सेना ने किस देश से इग्ला एस मैन पोर्टेबल्स का अधिग्रहण किया है? भारतीय सेना ने किस देश से इग्ला एस मैन पोर्टेबल का अधिग्रहण किया? ये मिसाइलें हैं, ध्यान रखना, और इसका अधिग्रहण किया है रूस से, यानी कि रूस देश से भारतीय सेना ने इन मिसाइलों को खरीद लिया है, इग्ला एस मैन पोर्टेबल्स। नेक्स्ट देखो, चुनाव संबंधी जानकारी के लिए बूथ राबता वेबसाइट किसने लॉन्च की है? हाल ही में चुनाव संबंधी जानकारी के लिए बूथ राबता वेबसाइट किसने लॉन्च की? तो ये की है पंजाब की सरकार ने। किसने की है? पंजाब की सरकार ने। हाल में नए वित्त आयोग के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? हाल ही में नए वित्त आयोग के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये बन गया अब मनोज पांडा। कौन है? मनोज पांडा को अब नए नए वित्त आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया। हाल में विप्रो का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही में विप्रो का विप्रो का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो ये किया गया, ध्यान रखना, श्रीनिवास पलिया को। ऑप्शन नंबर डी, किसको? श्रीनिवास पलिया है, ये अब विप्रो के नए सीईओ बन गए हैं। कौन सा देश भारत को पीछे छोड़ते हुए रूस से सर्वाधिक क्रूड ऑयल का आयात किया है? कौन सा देश है भारत को पीछे छोड़ते हुए रूस से सर्वाधिक क्रूड ऑयल का आयात किया है? तो ये किया है सबसे ज्यादा अब की बार चीन ने। अभी एक बार भारत को पछाड़ते हुए चीन आगे निकल गया और चीन ने अब की बार ना रूस से ही देखो सर्वाधिक क्रूड ऑयल का आयात किया है। हाल ही में किसे जर्मन लोकतंत्र पुरस्कार मिलेगा? हाल ही में किसे जर्मन लोकतंत्र पुरस्कार मिलेगा? तो ये मिलेगा एलेक्सी नवलनी और यूलिया नवलनाया, इन दोनों को जर्मन लोकतंत्र पुरस्कार मिलेगा। इसका उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों, यानी कि उपयुक्त दोनों।
हिमालय में ग्लेशियल लेक आउटबस्टेड फ्लड की निगरानी के लिए किसने विशेषज्ञ पैनल का गठन किया है? हाल ही में हिमालय के अंदर ग्लेशियल लेक आउटबस्टेड फ्लड की निगरानी के लिए किसने विशेषज्ञ पैनल का गठन किया? तो ये किया है उत्तराखंड की सरकार ने। किसने? उत्तराखंड की सरकार। हाल में जॉन टेनिसवुड दुनिया के सबसे उम्रदराज शख्स बने हैं, इनका संबंध किस देश से है? हाल ही में जॉन टेनिसवुड दुनिया के सबसे उम्रदराज शख्स बन गए, यानी कि सबसे जीवित व्यक्ति बन गए, तो इनका संबंध है कहाँ के? ये इंग्लैंड के। तो इनका संबंध किस देश से है? इंग्लैंड के संबंध है इनका। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री ने किस राज्य में दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना की आधारशिला रखी है? प्रधानमंत्री ने किस राज्य में दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना की आधारशिला रखी? तो ये रखी है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में। हाल में 2024 का John L Jack Swigert junior award किसे दिया गया? तो ये अमेरिका का सबसे बड़ा ये सर्वोच्च अवार्ड है, John L Jack Swigert junior award है, ये दिया गया है इसरो की चंद्रयान थ्री की जो टीम है उसको दिया गया है। किसको दिया गया? इसरो की जो चंद्रयान थ्री की जो टीम है ना, अमेरिका का सर्वोच्च अवार्ड है ये John L Jack Swigert junior award है, वो इसरो की टीम को दिया गया। हाल ही में 16,000 किलोमीटर की अफ्रीका की सबसे लंबी दौड़ पूरी करने वाले व्यक्ति कौन है? 16,000 किलोमीटर की अफ्रीका की सबसे लंबी दौड़ पूरी करने वाले व्यक्ति हैं Russ Cook. Option number C कौन है? रस कुक। हाल ही में मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रा मैच जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? हाल ही में मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रा मैच जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं Sumit Nagal. Option number A कौन बने हैं? सुमित नागल बन गए हैं। अगला क्वेश्चन देखो, किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के पचहत्तर दिन पूर्व योग महोत्सव का आयोजन किया गया? अभी आपको पता है 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हैं, तो उससे पूर्व पचहत्तर दिन पूर्व योग महोत्सव आयोजित किया गया पुणे के अंदर। कहां पर आयोजित किया गया? पुणे में आयोजित किया गया। भारत सरकार ने किस देश में स्थित सिटवे बंदरगाह के परिचालन अधिकार हासिल किए हैं? भारत सरकार ने किस देश में स्थित सिटवे बंदरगाह के परिचालन अधिकार हासिल कर लिए? तो ये किए हैं म्यांमार देश में। कहां पर है ये? भारत सरकार ने अभी म्यांमार के अंदर में, म्यांमार के अंदर है ये सिटवे बंदरगाह है, उसका जो परिचालन है उसमें जो व्यापार वगैरह होता है, अब अधिकार हासिल कर लिए भारत ने भी, यानी कि भारत और म्यांमार दोनों इसके अंदर व्यापार है करेंगे।
हाल ही में किसे इसरो के स्टार्ट कार्यक्रम के लिए नोडल केंद्र के रूप में नामित किया गया? कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था इसरो स्टार्ट कार्यक्रम शुरू करने जा रहा है, तो इसलिए नोडल केंद्र के रूप में इसको नामित किया गया है गुज कोस्ट को, ऑप्शन नंबर सी, इसको गुज कोस्ट के लिए इसको नोडल केंद्र के रूप में नामित किया गया। 9 अप्रैल को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने कौन सा शौर्य दिवस मनाया है? 9 अप्रैल को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने अपना कौन सा शौर्य दिवस मनाया? तो ये बनाया है उनसठवां। कौन सा बनाया है? उनसठवां अपना शौर्य दिवस है बनाया। हाल ही में किस देश ने एक स्वर्ण समर्थित मुद्रा जिंग लॉन्च की, यानी कि जेड आई जी जिंग लॉन्च की? तो ये की है जिम्बाब्वे ने। तो जिम्बाब्वे ने अपनी मुद्रा को चेंज कर दिया, तो अब ये एक स्वर्ण समर्थित मुद्रा है जिंग जेड आई जी लॉन्च की, तो ये किसने की है? जिम्बाब्वे ने। विश्व स्वास्थ्य संगठन की वैश्विक हेपेटाइटिस रिपोर्ट 2024 के अनुसार सर्वाधिक हेपेटाइटिस बी और सी के मामले कहाँ देखे गए? तो सबसे ज्यादा हेपेटाइटिस के मामले देखे गए हैं चीन के अंदर, और भारत है चीन के बाद में दूसरे स्थान पर है। तो भारत है चीन के बाद में दूसरे स्थान पर है, जहां पर है सर्वाधिक हेपेटाइटिस बी और सी के मामले देखेंगे। तो सबसे टॉप पर चीन, उसके बाद में भारत का स्थान। हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? अब है याद रखना, ये यूनिकॉर्न कंपनी होती है अलग अलग, हैं, अलग अलग कंपनी होती है। ये सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न की कंपनियां कहाँ पर है? यूनिकॉर्न ना ये कंपनी होती है जो क्या है, अब देखो अमेरिका के अंदर ये सबसे ज्यादा है, तो इनकी वैल्यू होती है लगभग है एक बिलियन डॉलर से अधिक होती है इनकी वैल्यू, एक बिलियन है डॉलर से अधिक होती है। तो ये एक बिलियन डॉलर से अधिक जो यूनिकॉर्न जो कंपनी है ना, स्टार्टअप है, ये सबसे ज्यादा कहाँ पर है? तो अमेरिका के अंदर है। और अपने भारत की बात करें तो तीसरा स्थान है भारत का है। तो सबसे टॉप पर अमेरिका, उसके बाद में भारत है तीसरे स्थान पर। भारत की राष्ट्रपति ने विश्व होम्योपैथी दिवस पर है एक होम्योपैथी संगोष्ठी का उद्घाटन किस शहर में किया? तो ये किया है नई दिल्ली में। कहां पर किया है? नई दिल्ली में। किस देश ने डब्ल्यूटीओ में चावल के लिए शांति खंड लागू किया है? किस देश ने डब्ल्यूटीओ में चावल के प्रति शांति खंड लागू किया? ये किया है भारत ने। और अब की बार भारत ने ये पांचवी बार है चावल के लिए शांति खंड लागू किया है। संगीत नाटक अकादमी कब से कब तक संगीत, शक्ति संगीत और नृत्य के महोत्सव का आयोजन किया? तो ये 9 से 17 अप्रैल। कब से? 9 से 17 अप्रैल। हाल में राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग का उद्घाटन किस शहर में किया गया? हाल ही में राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग का उद्घाटन किस शहर में किया गया? रांची में। तो झारखंड की राजधानी है रांची, वहां पर राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग का आयोजन किया जा रहा है। भारत का पहला निजी पृथ्वी अवलोकन उपग्रह T S A T one A किसने लॉन्च किया? भारत का पहला ये निजी पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है T S A T I वे, ये लॉन्च किया है किसने? टाटा समूह ने। किसने लॉन्च किया इसको? टाटा समूह के द्वारा लॉन्च किया गया।
किस भारतीय मूल के न्यूरोलॉजिस्ट को ब्रिटेन के विश्व स्तरीय शोध दल में शामिल किया गया? हाल ही में किस भारतीय मूल के न्यूरोलॉजिस्ट को ब्रिटेन के विश्व स्तरीय शोध दल में शामिल किया गया? ये किया गया डॉक्टर अश्विनी केशवन को। ये ध्यान रखना, एक महिला है, व्यक्ति नहीं है। महिला का नाम है डॉक्टर अश्विनी केशवन और इनको ब्रिटेन के अंदर विश्व स्तरीय शोध दल के अंदर शामिल किया गया। किरण रिजिजू ने देश के सबसे ऊंचे मौसम टावर का 13 मार्च 2024 को वर्चुअली तौर पर उद्घाटन कहाँ किया? तो ये किया है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के अंदर है। किरण रिजिजू ने देश का सबसे ऊंचा ये मौसम टावर है और ये 13 मार्च 2024 को इसका उद्घाटन किया गया। दुनिया भर के साइबर क्राइम एक्सपर्ट्स की एक नई रिसर्च के मुताबिक भारत साइबर अपराध के मामले में कौन से स्थान पर है? तो इसके अंदर भारत का दसवां स्थान है। कौन सा स्थान इसके अंदर है? भारत का दसवां स्थान है। और सबसे टॉप पर आ गया साइबर अपराध में रूस देश। कौन सा आ गया? साइबर सबसे ज्यादा अपराध कहां पर हुए? रूस में, और भारत है दसवें स्थान पर। भारतीय सेना ने किस राज्य में एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल दागने का अभ्यास किया? भारतीय सेना ने किस राज्य में एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल दागने का अभ्यास किया? ये किया है सिक्किम राज्य के अंदर। कहां पर किया है? सिक्किम राज्य में। किस देश ने पहली बार सी डोम डिफेंस सिस्टम को तैनात किया है? किस देश ने पहली बार है सी डोम डिफेंस सिस्टम को तैनात किया? ये किया है इजराइल ने। ऑप्शन नंबर बी किसने किया है? इजराइल ने पहली बार सी डोम डिफेंस सिस्टम को तैनात किया। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 24 के अनुसार भारत को अनुसंधान उत्पादन में वैश्विक स्तर पर कौन सा स्थान मिला है? क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 24 के अनुसार भारत को अनुसंधान उत्पादन में वैश्विक स्तर पर भारत को चौथा स्थान मिला है। कौन सा स्थान मिला इसके अंदर है? भारत को चौथा स्थान है मिला है। हाल में लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन सा बना है? हाल ही में लक्षद्वीप के अंदर शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक बना है एचडीएफसी बैंक। कौन सा बन गया? एचडीएफसी बैंक के बन गया। हाल ही में सुविधा पोर्टल किसने लॉन्च किया? तो चुनाव आयोग ने सुविधा पोर्टल लॉन्च किया। किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने रोग की प्रकृति में महत्वपूर्ण प्रोटीन साइटोकिन्स का तेजी से पता लगाने के लिए एक नैनो सेंसर विकसित किया? तो ये किया है आईआईटी जोधपुर ने। किसने? आईआईटी जोधपुर। 19 वर्षीय उदित ने किर्गिस्तान के बिश्केक में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में पुरुषों के सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा पदक जीता? इन्होंने रजत पदक जीता है। कौन सा पदक जीता? रजत पदक जीता है।
हाल में दिवंगत नोबेल पुरस्कार विजेता पीटर हिग्स ने किसका आविष्कार किया? तो ये किया है गांड पार्टिकल का। किसका किया है? गॉड पार्टिकल है। नोबेल पुरस्कार अभी हाल में इनका निधन हो गया। इन्होंने विजेता है पीटर हिग्स और उन्होंने गॉड पार्टिकल का आविष्कार है किया है। लास्ट और अंतिम क्वेश्चन, जारी कार्बन मेजर्स रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2016 के बाद से दुनिया की शीर्ष ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन कंपनी कौन सी है? वो है सऊदी अरामको। कौन सी है? सऊदी अरामको है। इसके बाद में रूस की है और तीसरे पर है भारत की कोल इंडिया। कौन है? दूसरी है भारत की कोल इंडिया। तीसरे स्थान पर ये तीनों ही कंपनियां जिन्होंने 80% से CO2 का उत्सर्जन है किया है। तो ये थी आज की अपनी बढ़िया तरीके से क्लास। आज संडे था, संडे के दिन अपने वीकली क्वेश्चनों का मैंने रिवाइज करवा दिया। इसका टेस्ट आपको ऐप के अंदर मिल जाएगा, जो अपनी पूरे साल की वार्षिक Current Affairs की टेस्ट सीरीज चल रही है, इसका टेस्ट आपको कल मिल जाएगा। आज तो संडे है, कल सोमवार के दिन आपको इसका टेस्ट मिल जाएगा आज वीकली टेस्ट में, ठीक है। इसके अलावा आरपीएससी आरएसएमबी द्वारा ओल्ड क्वेश्चनों की टेस्ट सीरीज चल रही है और शाम को मेरी 8 बजे जो क्लासें आ रही है दो दिनों बाद में, उसका टेस्ट भी आपको इसके अंदर है दिया जा रहा है। जो Political की मैं आपको क्लासें दे रहा हूँ ना, वो बड़ी गजब की है और आने वाला एग्जाम है ना जो मैंने करवा रहा हूँ मैं वहां पर है, हो सकता है वहीं से घुमा फिरा के आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसलिए जो मैंने Political की क्लासें आपको मैं दे रहा हूँ ना, वो भी आप ज्वाइन कर लेना। तो इसके अलावा फर्स्ट ग्रेड वगैरह है और ये जितनी भी टेस्ट सीरीज अपनी, इन सभी पर 50% का ऑफ आपको दिया जा रहा है। तो नवरात्रा पर है ऑफर आपके लिए दिया जा रहा है। सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को जा जाते लाइक शेयर करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।